कुलपति का काम है, एक ऋषि का काम जो होता है वो काम है, लेकिन भ्रष्टाचार का जो संस्कार होता है वो संस्कार तो सब लोगों में व्याप्त हो जाता है। जब सृजन घोटाला में फंसे हुए लोग रह सकते हैं, जब जो मुजफ्फरपुर में हुआ बालिका गृह में ऐसे लोग रह सकते हैं, जब एक मंत्री के भाई के यहाँ शराब मिलता है वो रह सकते हैं, जब एक जिला परिषद के जो चुनाव में जीते सदस्य उनकी हत्या करने वाला लोग भी सब उसके सब जो संलिप्तता है ऐसे लोग भी जब सरकार में रह सकते हैं, तो राजेंद्र प्रसाद जैसे लोग कुलपति बने हुए अभी तक, तो मेरे जैसे लोगों के लिए कोई आश्चर्य नहीं। बिजली कानून जो आया है, बिजली बिल कानून, वो वापस ले तब, और उन सात सौ शहीद जो हुए उनके परिवारों के बारे में सरकार घोषणा करे, तब मेरा ये बात होगा कि हम जश्न मनाने का काम करें।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। हमारे साथ अभी हैं राजद के राष्ट्रीय महासचिव श्याम रजक सर और पूर्व में मंत्री भी रह चुके हैं। ये बेहतर जान सकते हैं कि जिस तरह से गया के कुलपति पर कार्रवाई हो रही है, लेकिन अभी भी वो पद पे स्थापित हैं, आखिर मुख्य कारण क्या है सर?
देखिए, ये जो सरकार है भ्रष्टाचार की जननी है, और केंद्र सरकार तो उससे बड़ा मठाधीश है भ्रष्टाचार के मामले में। चाहे बैंकों को बेचने के सवाल हो, संस्थाओं को बेचने के सवाल हो, या जो भी आप देखेंगे भ्रष्टाचार का प्रकाष्ठा है, और उसका असर तो bihar में भी आएगा। कुलपति होते हैं सबसे बड़े गुरु। एक समय आचार्य नरेंद्र देव जैसे लोग विश्वविद्यालय के कुलपति होते थे, आज राजेंद्र प्रसाद जैसे लोग भी कुलपति हो रहे हैं। कुलपति का काम है, एक ऋषि का काम जो होता है वो काम है, लेकिन भ्रष्टाचार का जो संस्कार होता है वो संस्कार तो सब लोगों में व्याप्त हो जाता है। तो ऐसे व्यक्ति के भ्रष्टाचार को जब पकड़ाया, करोड़ों रुपये उनके यहाँ कैश मिले, अनाम गुमनाम कई संपत्तियों के कागजात मिले, तो एक चीज़ बता दूं कि गवर्नर के द्वारा होते हैं कुलपति, लेकिन सरकार कुलपतियों की सूची देती है और उस सूची के आधार पर कुलपति चयन करके करके उनको कुलपति बनाते हैं। गवर्नर को अधिकार है, क्योंकि शैक्षणिक अधिकार उन्हीं को है उच्च शिक्षा का, तो कुलपति उन्हीं के माध्यम से होता है। लेकिन राज्य सरकार जो होती है वो सूची देती है और मुख्यमंत्री, आप बराबर देखते हैं कुलपति के पहले या शैक्षणिक मामलों में मुख्यमंत्री और राज्यपाल के बीच में चर्चा होती है, सब उसमें बातचीत संवाद होती है और उसके बाद कुलपति का निर्णय होकर करके उसकी मनोनीत होती है।
बनाए जाते हैं। हम्म।
तो अब राजेंद्र प्रसाद जैसे लोग अगर बन गए, उसका, उसके भ्रष्टाचार में पकड़ा गए, उनके उनके इस मामले में नहीं कहना है कि कैसे पकड़ा गए, क्या पकड़ा है, कैसे किए, क्या किए, ये तो जांच कमेटी जांच रही है और उसने खोला है, लेकिन अभी भी है पद पर, तो ये तो शिक्षा विभाग को, जो उच्च शिक्षा विभाग है, शिक्षा विभाग के मंत्री को इसका प्रस्ताव देना चाहिए गवर्नर को कि इस तरह का है, तो कानून पक्ष है कि उन पर जब मुकदमे होंगे, केस होंगे, तो स्वतः उनको पद से हटा दिया जाता है। लेकिन ये सरकार का ही जो कहा जाए कि उनका, कहा जाए कि उनका इतनी बड़ी ताकत है कि भ्रष्टाचारी लोग रह रहे हैं। जब सृजन घोटाला में फंसे हुए लोग रह सकते हैं, जब जो मुजफ्फरपुर में हुआ बालिका गृह में ऐसे लोग रह सकते हैं, जब एक मंत्री के भाई के यहाँ शराब मिलता है वो रह सकते हैं, जब एक जिला परिषद के जो चुनाव में जीते सदस्य उनकी हत्या करने वाला लोग भी सब उसके सब जो संलिप्तता है, ऐसे लोग भी जब सरकार में रह सकते हैं, तो राजेंद्र प्रसाद जैसे लोग कुलपति बने हुए अभी तक, तो मेरे जैसे लोगों के लिए कोई आश्चर्य नहीं है, क्योंकि अकाट सैकड़ों दर्जनों कई सैकड़ों उदाहरण है कि सरकार में वैसे लोग ही हैं जो, तो जब एक पर कार्रवाई हुई तो दूसरे पर होगी। तो कहा जाता है ना कि चित भी मेरी पट भी मेरी, तो अपना है।
बीजेपी लेकिन कह रही है कि ये सरकार इसमें दोषी नहीं है, सरकार तो कार्रवाई कर रही है, लेकिन राजभवन से जो है इस तरह की गलतियां देखी जा रही है।
राजभवन के नॉमिनेट कौन है, कौन नॉमिनेट करता है महामहिम राज्यपाल का? भारत सरकार।
हम्म,
भारत सरकार किसकी है?
हम्म, हम्म,
भारतीय जनता पार्टी की है। ये फागू चौहान जी अच्छे आदमी हैं, मुझ पर कोई चर्चा नहीं करेंगे, लेकिन महामहिम राज्यपाल का तो मनोनयन तो गृह मंत्रालय के अनुशंसा पर, देश के प्रधानमंत्री के अनुशंसा पर राष्ट्रपति उसकी करते हैं, मनोनयन करते हैं। तो कैसे कहें कि नहीं, बीजेपी का तो अपना तकिया कलाम है।
हम्म,
किसान आंदोलन हुआ तो कहे कि ये तो आतंकवादी है, खालिस्तानी है। सुशील मोदी जी बड़े व्याज्ञाता हैं, ज्ञान बांटते हैं, इतना बड़ा ज्ञानी तो शायद आ, कहा जाए कि मंडन मिश्र के पत्नी जो थी वो भी, उनको भी ज्ञान का भंडार इतना नहीं था जितना सुशील मोदी जी को है। तो ज्ञान का भंडार एक समय कहते थे खालिस्तानी है, आतंकवादी है, आज कह रहे हैं कि संवेदनशील है देश के प्रधानमंत्री। सात सौ लोग मर गए, उस समय संवेदना कहाँ गई थी?
बिल्कुल।
तो संवेदनहीन व्यक्ति के बारे में इस तरह से, असल दिक्कत यह है कि सुशील मोदी जी को सत्ता से बेदखल हो गए। तो डेली अपना इसी तरह का व्याख्यान और ज्ञान बांटते हैं जिससे लोगों की नज़र पड़ जाए और उनका अपना सत्ता के नज़दीक रहें।
बीजेपी कह रही है कि भ्रष्ट कुछ ऐसे पदाधिकारी हैं जिनके वजह से इस तरह की नियुक्तियां हो जा रही है और जिसका भुगतान जो है सरकार को होगा।
भैया पदाधिकारी को कौन नॉमिनेट करता है? पदाधिकारी किसके द्वारा मनोनीत होते हैं? ठीक है, बीपीएससी, यूपीएससी या एसएससी, एसएससी माने कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा चयन होता है, लेकिन उसकी पोस्टिंग कौन करता है? पोस्टिंग तो सरकार करती है। सरकार कैसे नहीं दोषी होगी? हम इस घर के गार्जियन हैं। अब मेरे नीचे का पदाधिकारी अगर कोई गलत गड़बड़ करे तो उस पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है, कोई कार्रवाई हम नहीं कर रहे हैं, और करें तो कर्मचारी की गलती, कर्मचारी की गलती तो आप उससे अलग कहाँ होंगे? आप तो उसके केंद्र बिंदु हैं। सरकार के जो प्रधान होते हैं वो केंद्र बिंदु हैं, उन्हीं के अधीन है सब। तो कहेगा कि हम दोषी नहीं हैं, दूसरे लोग दोषी हैं। ये तो
कांग्रेस कह रही है, कांग्रेस कह रही है कि इसे हमेशा यूपी के ही क्यों चुने जाते हैं व्यक्ति, और राजद अब इसको कैसे देख रही है? इतने बड़े कुलपति पे कार्रवाई चल रही है, इतने बड़े रकम पाए गए हैं काफ़ी।
मैं तो कह रहा हूँ कि मैंने तो कह दिया है कि कुलपति के यहाँ भ्रष्टाचार के गुमनाम कागजे मिले, उनके पास कैश करोड़ रुपए के मिले। इसके बाद सरकार हाथ पर हाथ धर करके बैठी हुई है और वो अपना अनुशंसा नहीं कर रही कि गवर्नर साहब को अनुशंसा भेजे कि ऐसे लोगों को तुरंत बर्खास्त कीजिए। तो ये तो सीधा सीधा है, ऐसे भ्रष्ट लोगों को पालन करने का काम सरकार कर रही है। इनका तो पलायन होना चाहिए था, लेकिन ये पलायन न कर करके उनका सुरक्षा और उनको पालन करने का काम सरकार कर रही है। तो सरकार ही दोषी है ना।
बिल्कुल।
और कोई भी ऑर्डर निकलता है तो राज्यपाल के आदेश से निकलता है, लेकिन क्या निकलता है? सरकार के आदेशानुसार। सरकार तो गवर्नर है, हाँ?
हम्म, हम्म,
सरकार के आदेशानुसार, लेकिन करता कौन है? मुख्यमंत्री। हाँ, तो मुख्यमंत्री ना सीधे सीधे दोषी हैं, और शिक्षा मंत्रालय दोषी है, शिक्षा मंत्री दोषी है, शिक्षा विभाग के पदाधिकारी दोषी हैं।
हम्म। एक मेरा सवाल है कि किसान कृषि बिल कानून वापस लिया गया, लेकिन कांग्रेस में जश्न का माहौल देखने के लिए मिल रहा है, राजद में क्यों नहीं?
देखिए, जश्न हम तब मनाएंगे जब किसान आंदोलनकारी लोग 700 लोगों की शहादत के बाद ये सरकार ने फैसला लेने का काम किया और यूपी के चुनाव और इन चुनावों को मद्देनज़र एक राजनीतिक कारण भी रहा। और जब 700 लोग शहादत, ये आंदोलन किसानों का आंदोलन रहा है, हम उसके सहयोगी रहे हैं, लेकिन इसके मुख्य नेता, इसके कर्ता धर्ता सब संयुक्त किसान मोर्चा था।
हम्म, हम्म,
और संयुक्त किसान मोर्चा ने भी कहा है कि अभी जश्न मनाने की ज़रूरत नहीं है, अभी हमको पहले संसद में ये तीनों बिल वापस हो और एमएसपी माने न्यूनतम समर्थन मूल्य पर कानून गारंटी का कानून बने, बिजली कानून जो आया है बिजली बिल कानून वो वापस ले, तब और उन सात सौ शहीद जो हुए हैं उनके परिवारों के बारे में सरकार घोषणा करे, तब मेरा ये बात होगा कि हम जश्न मनाने का काम करें। खुशी मैं मना रहा हूँ, लेकिन जश्न का भी समय नहीं है। जश्न कैसे? सात सौ शहीद हुए, शहादत पर जश्न मनाया जाता है।
हम्म,
मैं तो उन शहीदों को नमन करता हूँ जिनके शहादत से डर कर कर करके सरकार ने लगा कि उसका असर हमारे चुनाव पर पड़ेगा और उसको वापस लेना पड़ा है।
बिल्कुल।
इसलिए इसमें राजनीतिक दल के लोग, चाहे हम हो या कोई हो, उसकी उतनी बड़ी भूमिका नहीं है जितनी बड़ी भूमिका किसान और संयुक्त किसान मोर्चा का है।
हम्म,
हम एक सहयोगी रहे, हम पर भी केस हुआ था tejashwi yadav के नेतृत्व में। आपको याद होगा जब हम लोग इस सवाल पर गांधी मैदान में हम लोग धरना पर बैठे थे उपवास पर, और गांधी जी की मूर्ति के पास गए थे, हम लोग पर तीन सौ सात का केस हो गया। तो हम लोग पर काश केस हुआ थे तो सरकार की अपनी मंशा रही है। लखीमपुर खीरी में देखे किस तरह किसानों को कुचला गया, वो आशीष मिश्रा किस तरह उनके उनके पिताजी अभी भी मंत्री हैं।
हम्म, बिल- बिल्कुल। हम्म,
तो इसमें जश्न क्या मनाना है? जो हमारे किसान मर गए, शहादत हो गए, उनके परिवार पर क्या गुजर रही होगी?
बिल्कुल।
ठीक है, उनकी शहादत को हम नमन इसलिए करते हैं, उनकी शहादत बेकार नहीं गई, उनकी शहादत के बाद ही किसी कानून वापस हुए हैं।
हम्म,
लेकिन अभी भी हमारी जो किसान मोर्चा के और हम लोग की जो मांग थी, उस मांग का आधा अभी सत्य है, आधा अभी बचा हुआ है।
हम्म,
आधा भी जब पूरा होगा तब ना जश्न की मान होगी। अर्धनिर्मित पर तो कोई जश्न नहीं होता है। पूर्ण जब तक इमारत नहीं बने तब ना उसमें गृह प्रवेश होता है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, यानी कि कांग्रेस जो है बाबा ही लूट रही है।
अर्धनिर्मित पर तो नहीं नहीं नहीं, मैं उनके, उनको भी अच्छी काम कर रहे हैं, खुशी मना रहे हैं, उनकी भी भागीदारी रहा है, उनके नेता लोग भी बड़ी भागीदारी रही है किसान आंदोलन में।
हम्म, हम्म,
आगे बढ़ कर करके राहुल गांधी जी ने, प्रियंका गांधी जी ने और कई नेताओं ने उसमें बड़ी भूमिका अदा की, इसमें कहीं दो राय नहीं है, उनकी भूमिका को नकारा नहीं जा सकता है, लेकिन उनकी भूमिका को हुई है।
हम्म, बिल्कुल।
लेकिन जहाँ संयुक्त किसान मोर्चा नेतृत्व करता, संयुक्त किसान मोर्चा, हम हो या कोई हो, सब लोग सहयोगी रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म, हम्म,
सहयोगी तब तक जश्न नहीं मनाएंगे जब तक जो हमारा नेतृत्व करता रहा इस आंदोलन का, वो जश्न नहीं मनाएंगे।
हम्म,
हमारे जश्न मनाने का क्या औचित्य है?
बिल्कुल। तो आप सुन रहे थे कि क्या कुछ कह रहे थे श्याम रजक। इन्होंने साफ तौर से कह दिए हैं कि जिस तरह से भ्रष्ट सरकार में भ्रष्ट जो कुला, कुलपति हैं उनकी नियुक्ति कौन करता है, तो सरकार ने दोषी है तो इसमें कौन दोषी है। अब देखने वाले।